नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज पीआर और मैं हूँ प्रीति। आज हम चर्चा करेंगे देश, दुनिया और बिहार से जुड़ी तमाम अहम खबरों की जो आज के अखबार में प्रकाशित हुई है।
संसद भंग करना गैरकानूनी, इमरान खान का खेल नहीं चलेगा। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने हाई वोल्टेज पॉलिटिकल ड्रामा रचकर विपक्ष को सत्ता हथियाने से रोक दिया, लेकिन ये सबसे ज्यादा दिन तक नहीं चल सकता। नेशनल असेंबली में स्पीकर ने अविश्वास प्रस्ताव रद्द किया तो कुछ देर बाद राष्ट्रपति ने संसद भंग कर दी, जो कि असंवैधानिक है, क्योंकि अल्पमत में आ चुकी सरकार संसद भंग नहीं करा सकती, न ही अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग रोक सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को आदेश दिया था कि वह समय पर वोटिंग कराकर बहुमत साबित करे। इमरान वोटिंग होने देते तो रविवार को ही नई सरकार बन जाती, जो कि अब तक कुछ दिनों में टल गई है। संविधान विशेषज्ञ मोहम्मद उस्मान ने बताया कि अब मामला सुप्रीम कोर्ट के पास है, वहाँ सोमवार को अटॉर्नी जनरल को जवाब देना होगा। वे अमेरिका हस्तक्षेप का हवाला देकर मामला गंभीर बनाने की कोशिश जरूर करेंगे, लेकिन ऐसा कानून ही नहीं है कि कोर्ट संसद भंग करने की कार्रवाई को सही ठहरा सके। दूसरी तरफ इमरान खान अब कानूनी दांवपेच में फंसते नजर आ रहे हैं। चार लाख में एक दशमलव नौ सात लाख आवेदनों में सिर्फ बीस हजार की जांच, एक लाख छिहत्तर हजार छात्राओं को प्रोत्साहन राशि अटकी। राजभवन और सरकार की भी विश्वविद्यालय नहीं सुन रहे। स्नातक पास एक लाख छिहत्तर हजार छात्राओं को करीब चार सौ इकता, चार सौ इकतालीस करोड़ की प्रोत्साहन राशि इसलिए नहीं मिल रही क्योंकि विश्वविद्यालय सर्टिफिकेट जांच रिपोर्ट सरकार को नहीं भेज रहे, जबकि शिक्षा विभाग ही नहीं राजभवन से भी इसमें तेजी लाने के लिए कई पत्र भेजे गए हैं। वित्त रहित डिग्री कॉलेजों को 2015 तक का अनुदान मिलेगा। राज्य के 200 से अधिक वित्त रहित डिग्री कॉलेजों को 2015 तक के दो सत्रों में अनुदान इस माह मिल जाएगा। इसके लिए शिक्षा विभाग ने दो किस्तों में 421 करोड़ की राशि जारी की है। इसे वित्त रहित कॉलेजों को लगभग 15,000 शिक्षकों को और शिक्षेतर कर्मियों को राशि मिलेगी। पिछले माह बकाया अनुदान के लिए सरकार ने छह सौ चौरासी करोड़ की राशि स्वीकृत की थी। एक लाख चौंतीस हजार वोटर तय करेंगे एक सौ पचासी प्रत्याशियों की किस्मत। बिहार विधान परिषद के निकाय कोटे से 24 सीटों के लिए सोमवार को गिरने वाला वोट, पार्टियों के असर का के साथ बगावत, भीतरघात और रुपए की ताकत भी परखेंगे। इस चुनाव में राजद की सिर्फ एक सीटिंग सीट है, भाजपा और जदयू की कुल 21 सीटें हैं। पिछले चुनाव में भाजपा 13 को जीती थी, इसमें एक सीट जदयू को दी गई थी। इस बार भाजपा 12 और जदयू अपने 8 सीटिंग सीटों पर चुनाव लड़ रही है। बालाजी गुणगान महोत्सव में पचास हजार श्रद्धालु जुटे। राधेश्याम परिवार की ओर से रविवार को सनातन धर्म परिसर में आयोजित श्री मेहंदीपुर बालाजी दशम गुणगान महोत्सव में पचास हजार से अधिक संख्या की श्रद्धालुओं में भाग लिया। संस्थापिका शोभा गुप्ता के नेतृत्व में 700 से अधिक की संख्या में महिलाओं ने सामूहिक सुंदरकांड का पाठ कर माहौल को भक्तिमय बना दिया। भाजपा हनुमान जन्मस्थली पर दावा। कर्नाटक में राज्य विधानसभा के चुनाव 2023 में प्रस्तावित है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से सियासी गलियारों में चर्चा है कि कर्नाटक में नवंबर 2022 से गुजरात के साथ तय समय से पूर्व चुनाव चुनाव कराए जा सकते हैं। भाजपा ने राज्य में हिंदुत्व के मुद्दे पर दाव लगाने का मन बना दिया है। इसमें आंध्र प्रदेश के साथ कर्नाटक का पिछले कुछ समय से भगवान हनुमान की जन्मस्थली को लेकर चल रहे विवाद को लेकर मुद्दा बनाने शामिल है। बद्रीनाथ केदारनाथ धाम से इस बार मार्च में ही गायब हो गए हैं बर्फ।
तो आज के अखबार में प्रकाशित हुई खबरों में इतना ही। आप बने रहे न्यूज़ पीआर के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।